पिछले वीडियो में हमने चाणक्य नीति के सिद्धांतों के बारे में जाना। अगर आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वह सिद्धांत क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। सत्य, अहिंसा और धर्म कभी नष्ट नहीं होते हैं। यह एक महत्वपूर्ण सिद्धांत है जिसका अर्थ है कि सत्य, अहिंसा और धर्म कभी भी समाप्त नहीं होते हैं। यह बात दर्शाती है कि ये मूल्य स्थायी हैं और हमेशा अचल हैं। सत्य एक आदर्श है जिसे हमेशा पालन करना चाहिए। यह अपनी सत्यता, ईमानदारी और निष्ठा को बनाए रखने के लिए हमें प्रेरित करता है। अहिंसा एक मौलिक मानवीय अधिकार है जिसे हमें समझना और अपनाना चाहिए। यह दूसरों के प्रति सहानुभूति, समझदारी और शांति की भावना को प्रदर्शित करता है। धर्म एक मार्गदर्शक है जो हमें नीतियों, न्याय की पालन करने और उच्चतम आदर्शों का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। इस प्रसिद्ध सिद्धांत के माध्यम से बताया जाता है कि जब तक हम सत्य, अहिंसा और धर्म का पालन करते हैं, हम स्थिरता, संतुलन और आदर्शता के प्रतीक बने रहते हैं। ये मूल्य हमें सच्चाई के मार्ग पर चलने, बुराई से दूर रहने और अपने कार्यों में न्यायपूर्वक आचरण करने के लिए प्रेरित करते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, अपनी राय कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।